Hello and welcome to the channel guys Guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको One Card को online apply करने का पूरा procedure एकदम step by step बताने वाला हूँ मैंने guys One Card के लिए जो है One Score application के थूँ apply किया था मुझे 95,000 रुपीज का यहाँ पर credit limit मिल चुकी है और साथ ही साथ जो है मैंने virtual card जो होता है इनका उसे भी activate कर लिया है 4-5 दिनों में मेरे पास इनका physical card भी आ जाएगा तो guys, वीडियो में मेरे साथ बिल्कुल अंतक बने रहिएगा पूरा process जो है मैं आपको step by step करके बताऊंगा यहाँ पर और आगे बरने से पहले guys, मैं आपको one card के बारे में थोड़े से इसके benefits भी बता देता हूँ one card है दोस्तों, इंडिया का पहला metal credit card साथ-साथ में है बिल्कुल lifetime free, कोई आपको यहाँ पर joining fees नहीं देनी होती, कोई annual fees नहीं देनी होती, और साथ-साथ यहाँ जो आपको reward points मिलते हैं, वो होते हैं, बिल्कुल ही never expiring, और reward points को redeem करने के लिए भी आपको कोई charges नहीं देने होते हैं साथ-साथ में दोस्तों, आपको इस credit card को apply करने का procedure जो है वो भी बिल्कुल ही simple है, आप इनकी mobile app से इसे directly कर सकते हैं यहाँ पर जो है, one card के founder company है, यानि की FPL technologies, वो आपसे कोई income proof नहीं मांगती, कोई आपका salary statement नहीं मांगती, जो एक चीज़ आपको चाहिए होगी इस card को apply करने के लिए वो होगी एक अच्छा civil score आपको सिर्फ 750 प्लस का civil score maintain करना होता है, अगर आपका एक अच्छा civil score है, तो definitely आपको ये credit card जो है, मिलेगा और साथ-साथ में जो है, आप इस one card को जो है, इनी की mobile application के थूँ completely manage कर सकते हैं आप online, offline transactions enable कर सकते हैं, ATM transactions enable disable कर सकते हैं, साथ-साथ में जो आप international transactions हैं, उन्हें भी enable disable कर सकते हैं, तो ये थे कुछ amazing benefits, जो हमें one card में देखने को मिल जाते हैं, तो चलिए अब चलते हैं सीधा मेरे mobile की screen पर और जानते हैं, इसे online apply करने का पूरा कुस्स, one card के लिए apply करने के लिए सबसे पहले आपको अपने mobile में जो है one score नाम की application को download कर लेना होगा जो कि ये completely India made application RBL Technologies के दोरह से बनाया गया है उसके बाद जो है, आपको यहाँ पर अपना mobile details enter करनी होगी, mobile details enter करने के बाद जो है, आपके पास OTP receive हो जाएगा, OTP को verify करवाने के बाद आपको अपना यहाँ पर personal email और अपना name यहाँ पर enter करना होगा name enter करने के बाद जो है guys आपको यहाँ से done के option के उपर select कर लेना होगा, और आपकी details को और आपके name को यहाँ पर verify करवाय जाएगा और उसके basis के उपर जो है, आपकी pen card details को यहाँ से fetch कर लिया जाता है तो उसके बाद जो है, आपको अपनी pen card details को मुझे OTP receive हो चुका है, OTP enter करने के बाद, guys आपको यहाँ से done के option पर select कर लेना होगा जैसे ही आप done के option पर select करेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा एक बहुत ही अच्छा civil score था, 760 plus का और experience भी बहुत ही मेरा अच्छा था तो उसके basis के उपर, guys, मुझे यहाँ पर आप देख सकते हैं, lifetime free, जो है one metal credit card को offer, directly यहाँ पर मिल गया है, तो इस first phase में जो है, यह सबको नहीं मिल रहा था, लेकिन second phase में जो है, directly, जो है, one score app यहाँ पर users को यह है, directly option available करवा रही है, उसके बाद यहाँ से जैसे आप proceed के option पर select करेंगे, आपको यहाँ पर cities यह बता देखा कि कौन से cities में currently available है, और आप यहाँ नीचे देख सकते हैं कि मेरी civil score और civil report के basis पर जो मेरा address safe थे हैं, उसने इसमें automatically fetch कर लिया है, तो अगर दोस्तों 95,000 रोपीज की जो है credit limit one card में मिल गई है, उसके बाद मुझे अपने address को यह verify करवाना होता है, तो मैं एक नए address के उपर अपने credit card को मंगवा रहा हूँ तो मैंने अपने address को यहाँ पर finally enter कर लिया है, address details enter करने के बाद जो है guys आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं one card के लिए eligible हूँ और अब जो है, अगर मैं virtual card active करना चाता हूँ, तो मुझे one card नाम की application को यहाँ download करना होगा one score app से जो है, आप physical card को मंगा सकते हैं लेकिन virtual card लेने के लिए आपको one card application को download करना होता है, जो कि अभी currently beta stage में है, तो मैंने इसे download कर लिए है अब आप यहाँ पर सारे features देख सकते हैं instant personalized rewards हमेहाँ मिलेंगे zero joining piece होगी, और app के थ्रू जो है completely अपने virtual card को manage कर पाएंगी उसके बाद वही, फिर से आपको अपना mobile number यहाँ पर enter करना होगा, आपके mobile number पर OTP आएगा, OTP के बाद आपको यहाँ पर अपनी email ID को verify करवाना होगा जैसे ही आप यहाँ इस सारी details verify करवा देंगे, आपको यहाँ पर अपना एक password set करना होगा app में, और यह सारी चीज़ें करने के बाद आपको अपनी यहाँ personal details enter करनी होथी है, जैसे कि आपका name, आपका father name आपकी mother name, आपकी nationality उसके बाद आपको अपना marital status और आपका occupation, यह सारी personal details आप जैसे ही इस app में एक बार feed कर देता है one card नाम की application में तो यह सारी details setup हो जाएगी और जैसे ही सारी details setup हो जाएगी आप यहाँ again फिर से देख सकते हैं कि 95,000 रूपीस की जो है मुझे limit मिल चुकी है powerful app यहाँ पर यह सारे benefits दिखा देगा 5x rewards, 4x markup के charges और उसके बाद आपको terms and conditions को agree करना होगा और finally जो है आपको फिर अपने है कि वाइस ही जैसे आप verify करवा देंगे finally आपको आप यहाँ देख सकते हैं आपकी card पर क्या नहीं चाहिए वो enter करना होगा और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा virtual card ready to use है मैं इसे instantly अब online payments के लिए use कर सकता हूँ आप इसके अलावा जो है या doubt है इससे apply करने से related तो आप comment section में मुझे definitely पूछेगा मैं पका से answer कर दूँगा इसके अलावा guys आप मुझे instagram के उपर भी question भेज सकता हैं मैं वहाँ भी आपको जवाब देद दूँगा और guys अगर आपको यह video पसंद आया है तो जाने से पहले जरूर से इस video को लाइक कर दीजेगा और अगर चैनल के उपर नए है तो चैनल को subscribe करना मन भूलेगा और साथ ही साथ bell icon को प्रैस कर दीजेगा ऐसे ही interesting videos के update सबसे पहले अपने पास पाने के लिए